किसी ने मुझे हाइली रिक्वेस्ट किया था कि मैं कोई जहाग वाला कोई पॉमिंग फेश्वास बताइए जो कि मेरे स्किन को सूट करे मुझे समर्स में बहुत प्रॉब्लम होती है तो आज मेरे पास है यह ममा आर्थ का एक्वाग्लो फेश्वास यह विद हिमालियन थर् तो ममा आर्थ का एक्वाग्लो फेश्वास है यह सबसे पहले इसके बारे में बता दूं यहां पर मेंशन भी किया गया है यह पैरावीन और सलफेट फ्री है डर्मेटोलोजिकली टेस्टेड है सूट्स और स्किन टाइप जो कि यहां पर लिखा हुआ है इसका मतलब कि सभ यहां पर दिये हुए है प्राइस की बात करो तो इसका प्राइस है 399 रुपीज जो कि आप अगर ऑनलाइन ओर करते हैं पर पल पर लेते हैं क्योंकि पर पर हमेशा ही ऑफर चलते रहते हैं तो वहां पर भी आपको काफी रीजनेबल प्राइस पर यह बिल जाएगा या फि आप सब को बता दूं कि इनके जो प्रोड़क्ट होते हैं इनके सारे ही प्रोड़क्ट जो होते हैं वह इसमें दिया भी गया है कि इनके जो इंग्रीडेंट होते हैं यह नैचुरल होते हैं पूरी तरीके से तो मुझे नहीं लगता कि आपके स्किन पर किसी तरह का कोई न आम ये तो आपके तूद ब्रश नहीं है आपकी इस लाइक्ताक करूब Hmm तून अगर इसे आप अपने स्कीन पर हों फेशवास करते वह तो आपके स्किन की डर्ट तो निकलती है, डेट स्किन तो बाहर होती है, साथ ही साथ वाल्टेर्स और ब्लैकेट्स में रिमूब हो जाते हैं, तो बहुत ही सिंपल सा मेथड है, यह देखिए, यहां पे ओफ लिखा हुआ है, और इस तरफ अन लिखा हुआ है, तो जब भी आप इसे घुमाना है, और इसली हलका सदव आएंगे, तो यह बाहर आएगा, और आप असानी से इसे अपने फेस पर यूज कर सकते हैं, तो इस फेश वास को मेन और वोमेन दोनों यूज कर सकते हैं, 15 साल से उपर के बच्चे, मतलब 15 साल से नीचे वाले नहीं, उस से उपर वाले स स्किन टाइप है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें, अगर आप भी अपने स्किन को डिहाइडरेशन से बचाना चाहते हो, तो बहुत सारा पानी पीजे, और यह ममार्त का हिमालियन थर्मल वाटर, हाइडरेशन, फॉर इंटेंस हाइडरेशन, अगर आपकी स से फेश वास कीजे, आप देखेंगे, आपकी स्कीन जो है, डेहीडरेशन से मुख्त हो जाएगे और आपकी स्किन बिल्कुँ ग्लियन हो जाएगे, गलोविंग हो जाएगी, पानी बहुत सारा पीना है, मॉस्टुराइजर यूज करना है, साधी साध संस्क्रीन भी नहीं है तो इसे मैं open करूंगी बहुत हलके से आपको करना है right side में यह देखिए यह open हो जाता है और बहुत थोड़ी से quantity में यह देखिए यह निकलना में start हो गया है तो इसे face पर use करने से पहले आपको अपने face को थोड़ा सा गिला करना होगा जैसा कि आप face wash normally use करते हैं और इसके बाद यह forming face wash यह इस तरीके से आपने सिर्फ एक ही बार push करना है जितना निकालना है एक ही बार में अगर आप इसे दबा के रखेंगे तो यह निकलता रहेगा जैसे कि मैंने अभी दबा के रखा था द्यान नहीं दिया मैंने इस तरीके से आपको फूरे face पर लगा लेना है बहाती सौफ तरीके से का बार्च बिल्कुल भी face पर नहीं लग रहा है और बिल्कुल जैसे आप facial massager वगरा यूज करते हैं बिल्कुल वैसा feel हो रहा है यह आपकी skin के लिए बहुत अच्छा है हो गया अब मैं face wash करके दिखाती हूँ आपको तो मैंने face wash कर लिया है कितना अच्छा glow आया है इससे साथ ही इसकी जो फ्रेग्रेंश ना वह बहुत अच्छी और face wash करने के बाद ना बिल्कुल ठंडा ठंडा जैसे मिंट होता है ना वैसा कुछ लग रहा है फेस पे बिल्कुल एक दम ठंडा सा और बिल्कुल शाइनी शाइनी सा हो गया है फेस जैसा आप फेशियल कराके आते हैं तो नोज वगेरा आपकी थोड़ा शाइन लगता है नोज पे वैसा ही दिख रहा है पता नहीं आपको कैमरे में भी दिख रहा होगा यह देखिए तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा यह फेश्वास अगर आप भी यूज करना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप मंगा सकते हैं यूज कर सकते हैं आपकी स्किन को इंस्टेंट ग्लोइंग बनात अच्छा है यह मुझे बहुत पसंद आया और किसी तरह का कोई केमिकल वगरा भी नहीं उसकिया गया है तो काफी अच्छा प्रेश्वास है तो यह था मेरा रीव्यू और डेमो आप सबको पसंद आया होगा तो पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा तो मिलते हैं मैं लग्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई